हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और ये है Redmi K20 Pro के अंदर लेटेस्ट सुपीरियर ओएस का Android 13 based community unofficial update. And इसके रिगार्डिंग तो भाई काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे। So let's start the video. और अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो कृपया सब्सक्राइब करने की चेष्टा कीजिए। एंड हम चलते हैं सबसे पहले अबाउट फोन पेज के अंदर। तो ये है इसका अबाउट फोन पेज और यहाँ पे अगर आप देखोगे आपको मिलता है SuperiorOS 13 Community Update, उसके बाद एंड्रॉइड वर्जन 13 है और नवंबर का सिक्योरिटी पैच लेवल है। ऑफ कोर्स ये वाला अपडेट आपको अनऑफिशियली मिलता है, बट कोई बात नहीं, अगर आप यूज करना चाहते हो तो कोई रिस्क वगैरह आपको नहीं मिलता। नवंबर 15 से आपको ये बिल्ड देखने को मिल जाए और यहाँ पे बूलेक्स आपको यहाँ पर कर्नल वर्जन मिलता है जो कि अगेन नवंबर 17 से अपडेटेड है और सिलिंग स्टेटस आपका यहाँ पर एनफोर्सिंग है। और फर्स्ट ऑफ ऑल डिवाइस आपका सर्टिफाइड है, उसके बाद वाइड वन एल वन आपको मिलेगा और गूगल फोटोज के अंदर आपको स्पूफिंग मिलेगी। ये चार्जिंग स्पीड है, कोई चार्जिंग के टाइम में मेजर हीटिंग इश्यूज आपको नहीं फेस करने पड़ेंगे। And active drain almost 19% per hour के आसपास है, बट ये मैक्स यहाँ पर आप बोल सकते हो थोड़ा मैंने इसको हैवी ज़्यादा यूज़ किया है रिकॉर्डिंग करने के लिए वीडियोस को, तो यहाँ पे इसीलिए ये ज़्यादा एक्टिव ड्रेन शो कर रहा है। कल से मैं मोस्ट प्रोबेबली आपको चीज़ें जो है जो नॉर्मल कंजप्शन वाली है वो अलग से दिखाने की कोशिश करूंगा। आइडल ड्रेन 0.07% पर आवर के आसपास है जो कि काफ़ी अमेजिंग है और डीप स्लीप आपका यहाँ पर वर्किंग है। ये सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ है जिसमें 88% तक सीपीयू थ्रॉटल होता है। नंबर ऑफ जीआईपीएस आप रीड कर सकते हो और यहाँ पर गीकबेंच 5 के स्कोर्स आप चेक कर सकते हो। ऑलमोस्ट दो बार मैंने यहाँ पर इनको रन किया तो जो स्कोर्स हैं उसके रिजल्ट्स आपके सामने हैं। और वाइल्ड लाइफ टेस्ट के अंदर जो स्कोर्स हैं वो आप चेकआउट कर सकते हो। अब रोम के अंदर जो स्टॉक कैमरा मिलता है वो अपर्चर नेम से कैमरा है जो कि लीनीज ओएस बेस्ड है और यहाँ पे कुछ ऐसा यूआई वगैरह मिल जाएगा। अगर आप एलएमसी 8.4 के अंदर miui वाली कन्फिग को लोड करते हो देन आपको यहाँ पर सब कुछ वर्किंग देखने को मिल जाएगा। लाइक अल्ट्रा वाइड हुआ, जो है टेलीफोटो वगैरह या फिर टू एक्स जूम है, वो सब कुछ वर्किंग है। और यहाँ पे वन बाई एट एक्स तक का आप स्लो मोशन वीडियोस वगैरह भी रिकॉर्ड कर सकते हो। नॉर्मल वीडियोस फोर के सिक्सटी एफ पी एस में भी रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलेगा। सो ये है इसका सुपीरियर लॉन्चर और यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑफ ऑल आइकन्स की कस्टमाइजेशन मिलेगी, देन होम स्क्रीन की कस्टमाइजेशन है और ज़्यादा बड़े चेंजेस मैं बोलना चाहूँगा अभी नहीं ऐड किए गए। ऑलमोस्ट सभी चीज़ें हमने देख रखी हैं और रिसेंट्स के अंदर भी आपको वही सारी चीज़ें, मिसलेनियस में भी सब कुछ सेम आपको मिल जाएगा। क्विक सेटिंग पैनल को पुल डाउन करने में बिल्कुल भी लैग आपको नहीं फेस करना पड़ेगा। यहाँ पर जो एक्सपीरियंस है वो स्मूथ है और यहाँ पे ना कोई आपको मैक्सिमम रिफ्रेश रेट चेंज करने का ऑप्शन नहीं मिलता। मैक्सिमम 60 हर्ट्ज नॉर्मल आपको मिलेगा। ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की स्पीड आप चेकआउट कर सकते हो, कुछ ऐसी आपको मिल जाएगी। यहाँ पर भी कोई ऐसे मेजर लैग या फिर स्टटरिंग आपको नहीं फेस करना पड़ेगा। एज यू कैन सी जो एनिमेशंस हैं वो आपको स्मूथ मिल जाएंगे, बट स्टिल कहीं ना कहीं आपको जब आप ऐप को क्लोज करते हो तो वहां पर थोड़ी सी माइनस स्टटरिंग फील हो सकती है, वो उतनी स्मूथ आपको नहीं लगती। एंड यहाँ पे अगर हम ऐप यहाँ पर जो आपका गूगल कार्ड्स है उसकी ऑप्टिमाइजेशन चेक करें इन टर्म्स ऑफ स्क्रोलिंग तो वहां पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, ये काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड है एज यू कैन सी। और ये एक सुपीरियर लॉन्चर है तो यहाँ पे कोई आपको एंड्रॉयड 13 का सिस्टम वाइड सर्च नहीं मिलेगा। अब सेटिंग के अंदर अगर आते हैं तो यहाँ पे ऐप्स आप चेक कर सकते हो, इसमें गेम स्पेस ऐड हो चुका है जिसमें नोटिफिकेशन डैनमकू वाला ऑप्शन ऐड नहीं किया गया। एंड बैटरी का जो ग्राफ वगैरह है वो आप यहाँ पर रीड कर सकते हो, कुछ ऐसा मिलेगा। और लो बैटरी लाइट का ऑप्शन मिलेगा। सुपीरियर लैब है जिसको हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, इसके अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ एफओडी आइकॉन्स या फिर एनिमेशंस नहीं मिलते, बाकी सभी चीजें आपको सेम यहाँ वैसी ही देखने को मिल जाती है। थोड़ा सा ओवरव्यू आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो, एज लाइटिंग वगैरह है, लॉक स्क्रीन चार्जिंग इन्फो है, थ्री फिंगर जेस्चर है, क्विक सेटिंग के अंदर आपको ये सारी चीजें मिलती है, डेटा यूसेज है और यहाँ पे नेटवर्क ट्रैफिक इंडिकेटर है, वॉल्ट आइकॉन है, बैटरी स्टाइल्स आपको वही सारे देखने को मिल जाएंगे, ज्यादा कस्टमाइजेशन ऐड नहीं किए गए इनके अंदर, तो वही सारी चीजें हैं। साउंड एंड वाइब्रेशन में मी साउंड इनहेंसर आपको मिलेगा हाई फाई ऑडियो के साथ में, हैप्टिक फीडबैक के इंटेंसिटी कम ज्यादा कर सकते हो। डिस्प्ले के अंदर आओगे तो यहाँ पर कुछ चीजें एक्स्ट्रा में है, लाइक कलर्स का ऑप्शन है और यहाँ पे टैप टू वेक है, स्क्रीन ऑफ एफओडी है, एम्बिएंट डिस्प्ले का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे डीसी डिमिंग एयर, एचबीएम वगैरह का भी ऑप्शन है। Wallpaper एंड स्टाइल में आपको यहाँ पर जो है मैक्सिमम जो ग्रिड्स मिलेंगे वो सिक्स क्रॉस टेन तक हैं और सिक्योरिटी में फेस अनलॉक नहीं ऐड किया गया और यहाँ पे आपको जो है फिंगरप्रिंट का ही ऑप्शन मिलता है। बट जो स्पीड है ना वो एक्सीलेंट मैं बोलना चाहूंगा, as you can see screen off के साथ में जो स्पीड है, स्क्रीन ऑन के साथ में भी आप चेक कर सकते हो, यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट थोड़ा सा मैं बोलना चाहूंगा जो एनिमेशन है वो स्मूथ आपको नहीं फील होता, तो उसके अंदर थोड़ी सी कमी है। बाकी आपको मैं जेस्चर्स चेक करवा देता हूँ सुपीरियर लैब के अंदर चलते ही। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे टू बटन थ्री बटन का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। एंड अगर आप फर्दर सेटिंग के अंदर जाते हो तो पिल की length, haptic feedback, hide IMEI button space, ये सब एक्स्ट्रा ऑप्शंस आपको मिलेंगे। अब बात करेंगे कि ये जो रोम है क्या ये बेस्ट गेमिंग परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करती है या फिर नहीं। तो ऑफ कोर्स आपको ये जो है बेस्ट GAMING ROM नहीं मिलती करंटली, क्योंकि 37 डिग्री के आसपास टेम्परेचर हो और नॉर्मल मैं यहाँ पर खेल रहा था 60 एफपीएस में और साथ में स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर रहा था, तो यहाँ पर जो एफपीएस ड्रॉप है वो मेरे को इवन समटाइम्स 41 के आसपास भी देखने को मिला था। तो मैं इसको बेस्ट GAMING ROM नहीं बोलना चाहूँगा। हालांकि एफपीएस ड्रॉप काफ़ी कम होता है बट ड्रॉप होता है और इमीडिएटली आपका ड्रॉप हो जाएगा और जो परफॉर्मेंस है ना वो उतनी आपको पीक देखने को नहीं मिलती। फिलहाल के लिए अगर आप गेमिंग के लिए कोई रोम ढूंढ रहे हो तो मैं रिकमेंड करूंगा प्रोजेक्ट ब्लेज का लेटेस्ट अपडेट, उसके बाद लेटेस्ट वोल्टेज ओएस ट्राई कर सकते हो, इवन डरफेस्ट का भी लेटेस्ट अपडेट ट्राई कर सकते हो। तीनों के अंदर जो ऑप्टिमाइजेशन है वो काफी तगड़ी आपको मिलती है, तो गेमिंग के लिए उनको ट्राई करो और, और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।